किसी भी जहाज के जीवन में चार प्रमुख औपचारिक अवसर होते हैं: कील बिछाना, लॉन्च करना, चालू करना और डीकमीशन करना। लॉन्चिंग तब होती है जब जहाज को निर्माण स्थल से पानी में स्थानांतरित किया जाता है। चेन्नई में मंगलवार को लॉन्च किए गए आठ anti submarine warfare ASW shallow water craft SWC में से पहला, अर्नाला, का नाम महाराष्ट्र के तट पर इसी नाम के द्वीप किले के नाम पर रखा गया है। भारतीय नौसेना के लिए Garden Reach Ship Builders and Engineers GRSE द्वारा निर्मित, मराठा योद्धा राजा छत्रपति शिवाजी महाराज द्वारा वसई से लगभग तेरह किलोमीटर उत्तर में स्थित अर्नाला द्वीप को दिए गए रणनीतिक समुद्री महत्व को दर्शाने के लिए जहाज का नाम अर्नाला रखा गया है। लॉन्च चेन्नई के कट्टुपल्ली में एल एंड टी की जहाज निर्माण सुविधा में आयोजित किया गया था। अर्नाला ने रक्षा मंत्रालय की वित्तीय सलाहकार, रक्षा सेवाएं, रसिका चौबे की अध्यक्षता में लॉन्च समारोह में मंगलवार को सुबह दस दशमलव चार शून्य बजे पानी से पहला संपर्क किया। किसी भी जहाज के जीवन में चार प्रमुख औपचारिक अवसर होते हैं: कील बिछाना, लॉन्च करना, चालू करना और डीकमीशन करना। लॉन्चिंग तब होती है जब जहाज को निर्माण स्थल से पानी में स्थानांतरित किया जाता है। नौसेना की समुद्री परंपरा को ध्यान में रखते हुए, चौबे ने अथर्ववेद के मंत्रोच्चारण के साथ जहाज का शुभारंभ किया। अप्रैल दो हज़ार उन्नीस में रक्षा मंत्रालय और जीआरएसई, कोलकाता के बीच आठ एएसडब्ल्यू एसडब्ल्यूसी जहाजों के निर्माण के लिए अनुबंध पर हस्ताक्षर किए गए थे। अर्नाला वर्ग के जहाज भारतीय नौसेना के अभय वर्ग एएसडब्ल्यू जहाजों की जगह लेंगे और तटीय क्षेत्रों में पनडुब्बी रोधी संचालन करने के लिए डिजाइन किए गए हैं। तटीय जल में उपसतह निगरानी सहित जल और कम तीव्रता वाले समुद्री संचालन एलआईएमओ। सतहत्तर दशमलव छह मीटर लंबे एएसडब्ल्यू एसडब्ल्यूसी जहाजों में पच्चीस समुद्री मील की अधिकतम गति और एक हज़ार आठ सौ एनएम के धीरज के साथ नौ सौ टन का विस्थापन है। रक्षा मंत्रालय ने कहा है कि एएसडब्ल्यू एसडब्ल्यूसी जहाजों में अस्सी प्रतिशत से अधिक स्वदेशी सामग्री होगी, ये सुनिश्चित करते हुए कि भारतीय विनिर्माण इकाइयों द्वारा बड़े पैमाने पर रक्षा उत्पादन निष्पादित किया जाता है जिससे देश के भीतर रोजगार और क्षमता निर्माण होता है।